हे गाइस चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल।
गाइस Covid-19 की वजह से अगर आपके घर में आ गई कोई मेडिकल इमरजेंसी, शादी के लिए आपको पैसे की जरूरत है या फिर एजुकेशन के लिए आप लोन लेना चाहती हैं, आपका कारोबार बंद हो चुका है, अपने कारोबार को स्टार्ट करने के लिए आपको जरूरत है अर्जेंट लोन की, तो गाइस आज ये वीडियो पूरा देख लेना, क्योंकि आज की इस वीडियो को देखकर आप लेने वाले हैं घर बैठे अपने फोन से लोन केवल आधार कार्ड पैन कार्ड देकर। जी हाँ गाइस, घर बैठे आप फोन से लोन ले सकते हैं। पूरे 10 लाख रुपए तक का लोन आपको यहां पर मिल सकता है। बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स और बहुत ही कम interest पर आपको यहां पर लोन मिलेगा। लोन लेने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया आपके समझ में नहीं आ पाएगा डॉक्यूमेंट्स आपको यहां पर क्या देना, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, किसको लोन मिलेगा और किसको नहीं मिलेगा। गाइस अगर आप लेना चाहते हैं लोन, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना और हाँ बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूले ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कौन सी कंपनी जहां पर आप ले सकते हैं 10 लाख रुपए तक का अर्जेंट लोन। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस अगर आप लेना चाहते हैं घर बैठे अपने फोन से लोन, एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपने उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो वेबसाइट ओपन होगी उस वेबसाइट का नाम है टाटा कैपिटल डॉट कॉम। जी हाँ गाइस, मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर आया हूँ टाटा कैपिटल फाइनेंस कंपनी, जो आपको देगी 25 लाख रुपए तक का लोन। जी हाँ गाइस, मैं आपको बोला था कि आपको 10 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है, लेकिन आपको यहाँ पर मिलेगा 25 लाख रुपए तक का लोन। गाइस आपके सामने वेबसाइट ओपन है और वेबसाइट का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। personal loan का पेज मैंने यहाँ पर ओपन कर रखा है। आप ईएमआई moratorium भी ले सकते हैं, यानी अगर आपके पास पैसे नहीं है ईएमआई पे करने के लिए तो आप ईएमआई moratorium में जाकर ईएमआई moratorium भी ले सकते हैं। अगस्त तक का moratorium का टाइम खत्म हो चुका है तो फायदा कुछ नहीं है moratorium लेने का, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे एजुकेशन लोन अप्लाई करने का यहाँ पर आपको एक टैब दिखाई दे रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर दिखाऊं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये बोले कि भाई आप जो है टाटा कैपिटल से personal loan ले सकते हैं। अपनी हर एक पर्सनल जरूरत को पूरा करने के लिए personal loan आप ले सकते हैं, जैसे मेडिकल इमरजेंसी हो गई, शादी के लिए पैसों की जरूरत है आपको, ठीक है, या फिर आप जो है अपने बंद कारोबार को स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, छोटा मोटा लोन आपको चाहिए तो आप personal loan ले सकते हैं। यहाँ पर ये बोले कि भाई हम आपको दस पॉइंट निन्यानवे परसेंट पर एनम के interest पर बहत्तर महीने तक के लिए 25 लाख रुपए तक का लोन दे सकते हैं। अप्लाई नाउ का टैब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अप्लाई कैसे करना मैं आपको लास्ट बताऊंगा। आप यहाँ पर दो तरीके से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एक है आसान तरीका, एक है थोड़ा हार्ड तरीका। दोनों तरीके आपको बताऊंगा, वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना, ठीक है। अगर मैं इसको स्क्रॉल डाउन करके देखूं तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी आपको यहाँ पर बोल रही कि भाई हम आपको पिछहत्तर हजार रुपए से लेकर 25 लाख रुपए तक का personal loan दे सकते हैं। ये लोन आपको मिलेगा 12 महीने से लेकर बहत्तर महीने तक के लिए, जिस पर आपको दस पॉइंट निन्यानवे परसेंट पर एनम तक का interest लग सकता है। एडवांटेज आपके यहाँ पर जो होने वाले हैं यहाँ पर वो भाई मल्टीपर्पज personal loan आपको यहाँ पर मिलेगा, नो कोलेट्रियल नो सिक्योरिटी आपके यहाँ पर लगने वाली है और ड्राफ्ट फैसिलिटी आपको यहाँ पर मिल जाएगी और पार्ट प्री पेमेंट पर आपके जीरो चार्जेस लगने वाले हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की, देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि अगर आपको ये नहीं पता डॉक्यूमेंट्स क्या देने हैं तो फिर आप लोन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है।
गाइज टाटा कैपिटल से अगर आप लेते हैं loan तो आपको जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर देने हैं वो यहाँ पर बोल रहे हैं कि भाई आपको यहाँ पर फोटो आइडेंटिटी प्रूफ देने होंगे डॉक्यूमेंट्स में, इनकम प्रूफ डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देने होंगे, सैलरी स्लिप आपको यहाँ पर देनी होगी, एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देने होंगे, एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर देना होगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, देखिए ऊपर यहाँ पर दिखा रखा है एलिजिबिलिटी एंड डॉक्यूमेंटेशन, आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। जो भी एलिजिबिलिटी है loan लेने के लिए टाटा कैपिटल से वो आपको यहाँ पर दिखाई देने वाली है। देख सकते हैं आप यहाँ पर, यहाँ पर ये बोले कि भाई एलिजिबिलिटी एंड डॉक्यूमेंटेशन में, में यहाँ पर उन्होंने क्लियर लिख रखा है कि जो डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देने हैं, पीछे उन्होंने बताया था फोटो आइडेंटिटी प्रूफ आपको देने हैं, ठीक है। लेकिन फोटो आइडेंटिटी प्रूफ में आपको जो डॉक्यूमेंट्स देने हैं वो है voter ID card, passport, driving licence और आधार कार्ड। इनमें से आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। इनकम प्रूफ में आप यहाँ पर पिछले छह महीने की बैंक स्टेटमेंट दे सकते हैं। सैलरी स्लिप आपको यहाँ पर देनी होगी पिछले तीन महीने की, और एड्रेस प्रूफ में आपको यहाँ पर ration card, electricity bill, passport, इनमें से आप यहाँ पर कोई भी एक दे सकते हैं। एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर देना होगा। कुल मिला के बात यह है आपको यहाँ पर केवल आधार कार्ड, छह महीने की बैंक स्टेटमेंट, तीन महीने की सैलरी स्लिप, इलेक्ट्रिसिटी बिल और एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट, ये पांच डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देने हैं और आपको loan Apply कर लेना है। अगर आप एलिजिबल होंगे loan लेने के लिए तो आपको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट loan मिल जाएगा, ठीक। तो गाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये, अगर आप लेते हैं टाटा कैपिटल से loan. गाइज अगर आप लेना चाहते हैं 5 लाख रुपए का loan, मेरे पास बहुत ऐसे मेरे सब्सक्राइबर जो कमेंट्स करते हैं, जो मुझे बोलते हैं कि भाई हम 5 लाख का या फिर 10 लाख का loan लेना चाहते हैं, हमारी सैलरी पचास हजार महीना है, हमारी ईएमआई कितनी होगी आप हमें बता दीजिए। तो गाइज देखिए, जब आप किसी भी जगह से loan के लिए अप्लाई करें तो भाई आपने सबसे पहले अपनी ईएमआई कैलकुलेट कर लेनी है, ताकि आपको समझ आ जाए जितनी भी आपकी सैलरी है उसके हिसाब से जितनी ईएमआई होगी क्या आप उस ईएमआई को पे कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो गाइज आपको ईएमआई कैलकुलेट करने के लिए सिंपली कैलकुलेटर पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप कैलकुलेटर पर क्लिक करेंगे पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपनी ईएमआई कैलकुलेटर कर सकते हैं। बहुत मेरे ऐसे भाई हैं जो ये सोच रहे हैं भाई आप ईएमआई कैलकुलेटर के बारे में क्यों बता रहे हो। देखिए गाइस, मान लीजिए आपकी सैलरी बीस हजार महीना है, आप लेना चाहते हैं दो लाख रुपए का loan, ठीक है, आपको नहीं पता कि इतनी ईएमआई आपकी होगी, तो भाई आप सबसे पहले ईएमआई कैलकुलेट कर लीजिए। एग्जाम्पल के तौर पर उन्होंने यहाँ पर बता रखा है कि भाई अगर आप लेते हैं एक लाख रुपए का loan दस पॉइंट निन्यानवे परसेंट पर एनम के interest पर चौबीस महीने के लिए, तो आपकी ईएमआई हो जाएगी छियालीस सौ साठ रुपए। इसी तरीके से अगर आप दो लाख का loan लेंगे तकरीबन नौ हजार आपकी ईएमआई हो जाएगी अगर आप चौबीस महीने के लिए loan लेंगे तो, ठीक है। तो इससे आपको अंदाजा हो जाएगा जितनी भी आपकी सैलरी है उसके हिसाब से क्या आप इस ईएमआई को पे कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। जब आप अपनी ईएमआई कैलकुलेट कर ले, जब आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स के बारे में सब कुछ जान ले, उसके बाद आपने loan के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। loan Apply करने के लिए गाइज आपको क्या करना होगा, सबसे ऊपर आपको यहाँ पर जो है personal loan का एक टैब दिखाई दे रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अप्लाई नाउ का टैब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सिंपली आपने अप्लाई नाउ पर क्लिक करना होगा।
अप्लाई नाउ पर क्लिक करने से पहले आपको यहाँ पर बताऊँगा how to apply, किस तरीके से आपने लोन के लिए अप्लाई करना है। तो आपने क्या करना है, how to apply पर क्लिक करके अच्छी तरीके से जानकारी ले लेनी है किस तरीके से लोन के लिए आपने अप्लाई करना है। जैसे आप how to apply पर क्लिक करेंगे, पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। लोन अप्लाई करना बहुत ही सिंपल और आसान है यहाँ पर। तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं, इन्होंने यहाँ पर बता रखा है कि भाई आप केवल चार स्टेप में लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपनी ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करनी होगी, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिशन कराने होंगे, उसके बाद आपकी वेरिफिकेशन होगी। अगर आपकी वेरिफिकेशन हो जाती है तो आपका लोन अप्रूवल हो जाएगा। लोन अप्रूवल होने के बाद आपके बैंक के अंदर आपको लोन मिल जाएगा। पूरी डिटेल उन्होंने यहाँ पर बता रखी है कि भाई सबसे पहले तो आपको लोन अप्लाई करना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करनी है, उसके बाद आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट सबमिट कराने हैं। डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बता दिया, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देने हैं यहाँ पर भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। जब आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपने दे देंगे, डॉक्यूमेंट्स देने के बाद आपकी वेरिफिकेशन होगी, आपके पास कॉल आएगी, आपके घर पे बंदे आ भी सकते हैं, टाटा कैपिटल के जो एम्प्लॉय है आपकी वेरिफिकेशन करेंगे। अगर आपकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। अगर आपको अप्रूवल मिल जाता है, लोन अप्रूवल मिलने के बाद आपको सिंपली ई साइन एग्रीमेंट करना है। ई साइन एग्रीमेंट करने के बाद आपकी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर ये दे देंगे, ठीक है। गाइज आप टोटल चार तरीके से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक तो online loan apply कर सकते हैं, दूसरा रिक्वेस्ट कॉल बैक पर क्लिक करने के बाद लोन अप्लाई कर सकते हैं, वर्चुअल असिस्टेंट से आप बात करके लोन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे जो आपको दिखाई दे रही है मैडम, इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर जो है चैटिंग करने के बाद भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप ऑफलाइन लोन अप्लाई कर सकते हैं सीधा ब्रांच में जाकर, अगर आपके नियरेस्ट टाटा कैपिटल की ब्रांच है तो, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर एक और आसान तरीका बताता हूं लोन अप्लाई करने का। आसान तरीका है व्हाट्सएप के जरिए लोन अप्लाई करने का। अगर आप अप्लाई ऑन व्हाट्सएप पर क्लिक करेंगे गाइस, जैसे आप apply for a loan on WhatsApp पर क्लिक करेंगे, पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यह है सबसे आसान तरीका टाटा कैपिटल पर लोन अप्लाई करने का। यहाँ पर आपको बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से लोन अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यानी आपको यहाँ पर केवल और केवल अपना व्हाट्सएप नंबर डाल देना है, टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और आपने इसको सबमिट कर देना है। अगर आप ये नहीं करना चाहते, जो आपको क्यूआर कोड दिखाई दे रहा है आपके व्हाट्सएप के अंदर जो क्यूआर कोड स्कैनर है उससे आपने इसको स्कैन करना है। स्कैन करने के बाद आप जो है डायरेक्टली इनके जो एम्प्लॉय है उनके साथ जुड़ जाएंगे व्हाट्सएप के जरिए। यहां पर ये बता रहे हैं कि भाई आप यहां पर दस पॉइंट परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर लोन ले लेंगे। पिछहत्तर हजार रुपए से लेकर पच्चीस लाख तक का लोन मिल सकता है। बारह से बहत्तर महीने के लिए आपको यहाँ पर लोन मिलेगा। आप व्हाट्सएप के जरिए बिजनेस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टू व्हीलर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, car loan, loan against security, ठीक है, loan against property, wealth management, आप यहाँ पर ये सभी काम कर सकते हैं सीधा व्हाट्सएप के जरिए। यहाँ पर उन्होंने बता रखा है कि भाई आप केवल तीन स्टेप में जो है लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं व्हाट्सएप के जरिए। देखिए देखिए गाइस, सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर करना है अपने व्हाट्सएप नंबर को। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर क्या करना है, अपने फोन से व्हाट्सएप के जरिए टाटा कैपिटल को इन्वाइट करना है। उसके बाद गाइस टाटा कैपिटल के जो एम्प्लॉय है आपके साथ जुड़ जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, जो इनके एम्प्लॉय है आपको सारी डिटेल बता देंगे, क्या डॉक्यूमेंट्स आपको देने हैं, क्या करना होगा आपको लोन अप्लाई करने के लिए। बस आपको क्या करना है, उनको आपको अपनी डिटेल देनी है व्हाट्सएप के जरिए, पर्सनल डिटेल, इंप्लॉयमेंट डिटेल, यानी कि आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपकी मदर का नाम, ठीक है, और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपसे वो मांगे बस आपको डॉक्यूमेंट्स देने हैं उनको।
आपके लोन एप्लीकेशन वो खुद सबमिट करेंगे या फिर उनके एम्प्लॉय आपके घर पे आएँगे आपके डॉक्यूमेंट्स ले जाने के लिए, अगर आपके आसपास नियरेस्ट ब्रांच है टाटा कैपिटल की, ठीक है। उसके बाद क्या होगा इस व्हाट्सएप के ज़रिए जो टाटा कैपिटल के एम्प्लॉय है आपके साथ चैटिंग करेंगे, आपको पूरी डिटेल बताएँगे क्या करना होगा, क्या करना होगा आपको loan Apply करने के लिए। आपसे जो भी डिटेल वो मांगे आपको डिटेल देनी है व्हाट्सएप के ज़रिए, जो डॉक्यूमेंट्स मांगे वो डॉक्यूमेंट्स आपको उनको देनी है, या फिर इनके एम्प्लॉय आपके पास आएँगे आपके डॉक्यूमेंट्स ले जाने के लिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो भी डिटेल वो मांगे, जो भी डॉक्यूमेंट्स वो मांगे, उनको डॉक्यूमेंट्स आपको दे देनी है। डॉक्यूमेंट्स वगैरह देने के बाद आपके लोन एप्लीकेशन वे खुद सबमिट कर देंगे। अगर आपकी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। लोन अप्रूव होने के बाद आपके लोन अमाउंट आपके बैंक के अंदर आपको मिल जाएगी इस एग्रीमेंट करने के बाद। सबसे आसान तरीका है व्हाट्सएप के ज़रिए loan Apply करने का कर सकते हैं। अगर आप व्हाट्सएप के ज़रिए भी loan Apply नहीं करना चाहते, आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं loan online. उसके लिए आपको क्या करना होगा, अगर आप एक न्यू कस्टमर है तो आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालना है, ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आएगी, ओटीपी डाल देनी है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम डाल देना है जो आपके पैन कार्ड के अंदर हो, डेट ऑफ़ बर्थ आपको यहाँ पर डाल देना है, जेंडर, पिन कोड, सिटी डालने के बाद कंटिन्यू करना, रजिस्ट्रेशन करेंगे आप यहाँ पर। उसके बाद आपको कंप्लीट डिटेल फिल करनी है, यानी पर्सनल डिटेल, इंप्लॉयमेंट डिटेल, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबमिट करनी है। जब आपकी लोन एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट हो जाएगी उसके बाद आपकी वेरिफिकेशन होगी। अगर वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। लोन अप्रूव होने के बाद आपको ई साइन एग्रीमेंट करना है, लोन अमाउंट आपके बैंक के अंदर आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आप व्हाट्सएप के ज़रिए भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन भी लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज आपको अगर लोन चाहिए तो आप टाटा कैपिटल से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना, पहली बार वीडियो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो से, आगे बस इतना ही। वीडियो बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच.